सो गुड मॉर्निंग गाइस, तो चलिए आज की क्लास स्टार्ट करते हैं। पहला प्रश्न पूछा जा रहा है, इमारतों का कुष्ठ रोग किसे कहा जाता है? तो आंसर होगा एसिड रेन को। अच्छा, अगर आपसे पूछा जाए कि एसिड रेन में कौन-कौन से एसिड वर्षा के साथ आते हैं, एक तो नाइट्रिक एसिड हो गया एच एन ओ थ्री, एक सल्फ्यूरिक एसिड हो गया H two S O four. और आपको पता होगा ताजमहल के पीले होने का कारण यही, यही एसिड रेन ही है। अच्छा, आप ये बताइए, फिर बताइए देश का पहला फायर पार्क कहाँ पे बना है? तो आंसर होगा भुवनेश्वर में। भितरकनिका नेशनल पार्क ये आपको मिलेगा उड़ीसा में। सिमलीपाल नेशनल पार्क ये भी आपको उड़ीसा में ही मिलेगा। चक्रवात यास का नाम किसने दिया था? चक्रवात यास ये बंगाल की खाड़ी में आया था। 2021 का दूसरा चक्रवात आप कह सकते हो, या बंगाल की खाड़ी में उठा पहला चक्रवात है 2021 का, तो इसका नाम दिया था ओमान ने। 2021 का पहला चक्रवात अरब सागर से उठा था, उसका नाम तोकाते था, म्यांमार ने उसका नाम तोकाते रखा था। अगला प्रश्न यही है, देखो चक्रवात तोकाते का नाम का नाम किसने दिया? म्यांमार ने। और इसी तरह आपको याद होगा निसर्ग नाम का जो चक्रवात आया था जो कि अरब सागर में उठा था, उसका नाम बांग्लादेश ने दिया था। और पिछले साल बंगाल की खाड़ी से जो अम्फान नाम का तूफान उठा था उसका नाम थाईलैंड ने दिया था, ये भी ध्यान रख लेना। फिर बताइए पेरियार एलिफेंट रिजर्व ये किस राज्य में है? तो ये है केरल में। और 2017 में जो हाथियों की जनगणना हुई थी उसके अनुसार सबसे ज़्यादा हाथी आपको कर्नाटक में मिलेंगे। हाथी वैसे किन किन राज्यों का स्टेट एनिमल है? कर्नाटक का है, केरल का है, झारखंड का है। और हाथी दिवस हम 12 अगस्त को मनाते हैं। और एलिफेंट प्रोजेक्ट कब शुरू हुआ? 1992 में। टाइगर प्रोजेक्ट 1973 में। पंजाब का 23वां जिला कौन सा बना? मलेरकोटला। और कोवैक्स पहल में शामिल होने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा है? तो आंसर होगा पंजाब। और हाँ गाइस, देखिए इंडिया के टॉप Bank एडुकेटर्स एक बार फिर अनअकैडमी पर आपके लिए ला रहे हैं ढेर सारी फ्री क्लासेस। तो अनअकैडमी की हर क्लास कंडक्ट की जाती है आपके Bank की हर परीक्षा की तैयारी को और भी ज्यादा मजबूत करने के लिए। और ये सारी फ्री क्लासेस आपको मिलेंगी अनअकैडमी पर, जहां पर आप अपने फेवरेट टीचर के साथ अपने घर से अपने पर्सनल शेड्यूल के हिसाब से पढ़ सकते हैं। और अनअकैडमी की हर क्लास आप लाइव नहीं तो बाद में रिकॉर्डेड सेशन के द्वारा भी अटेंड कर सकते हैं। और अगर आप चाहें तो क्लास को डाउनलोड करके ऑफलाइन भी देख सकते हैं। और आप लाइव क्लास में आस्क अ डाउट फीचर के द्वारा टीचर से अपने डाउट भी क्लियर करवा सकते हैं। और आप लाइव क्विजेज और टेस्ट सेशन भी अटेंड कर सकते हैं, जहां पर आपको अपनी लाइव रैंकिंग भी देखने को मिलेगी। और अनअकैडमी पर टोटल 12 भाषाओं में क्लासेस कंडक्ट होती है, तो आप अपनी फेवरेट भाषा में क्लास अटेंड कर सकते हैं। आप अपने टीचर के साथ इंटरेक्ट कर सकते हैं, लाइव पोल में पार्ट ले सकते हैं। और ये सभी फीचर आपको मिलेंगे एक ही प्लेटफॉर्म पर, एक ही सब्सक्रिप्शन के साथ। तो आज ही सब्सक्राइब करें अनअकैडमी पर और इन सभी बेनिफिट्स का लाभ उठाइए। और हाँ देखिए, अगर आप मेरा कोड जो कि है crack exam 10 यूज करते हैं तो आपको एडिशनल 10% का इंस्टेंट डिस्काउंट भी मिलता है। तो आपको इन सभी क्लासेस के जो लिंक हैं वो नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, तो वहां जाकर के आप इन सबका बेनिफिट उठा सकते हैं। अभी हम बढ़ते हैं आगे।
अच्छा बताइए ऑटिज्म अवेयरनेस डे कब मनाया गया? तो आंसर होगा दो अप्रैल को। इंटरनेशनल चिल्ड्रंस बुक डे, अंतर्राष्ट्रीय बाल पुस्तक दिवस कब मनाया गया? तो ये भी दो अप्रैल को। इसकी थीम क्या है? The music of words. बताइए इंटरनेशनल माइंस अवेयरनेस डे, अंतर्राष्ट्रीय खदान जागरूकता दिवस कब मनाया जाता है? तो ये चार अप्रैल को मनाया जाता है। अगला है नेशनल मैरीटाइम डे, राष्ट्रीय समुद्री दिवस, तो ये पाँच अप्रैल को मनाया जाता है। लेकिन याद रखना आप, लेकिन याद रखना आप एक वर्ल्ड मैरीटाइम डे भी होता है, वो हम सितंबर के लास्ट थर्सडे को मनाते हैं। और एक विश्व महासागर दिवस जिसे इंग्लिश में बोलते हैं वर्ल्ड ओशियन डे, वो आठ जून को मनाते हैं। उसकी थीम रही थी the ocean life and livelihoods. फिर अगला है इंटरनेशनल डे ऑफ कॉन्साइंस, अंतर्राष्ट्रीय अंतरात्मा दिवस, वो हम पाँच अप्रैल को मनाते हैं। अब बताइए वर्ल्ड हेल्थ डे कब मनाया जाता है? सात अप्रैल को। और इसकी थीम थी सभी के लिए एक स्वस्थ स्वच्छ दुनिया का निर्माण। बताइए वर्ल्ड होम्योपैथी डे कब होता है? दस अप्रैल को होता है। थीम क्या रही? Homeopathy road map for integrative medicine. अब बताइए राष्ट्रीय सुरक्षित मातृत्व दिवस, नेशनल सेफ मदरहुड डे कब होता है? ग्यारह अप्रैल को होता है। विश्व पार्किंसन दिवस कब होता है? ये भी ग्यारह अप्रैल को होता है और इसकी थीम थी मूविंग फॉरवर्ड थ्रू स्ट्रेंथ। अच्छा, वर्ल्ड चगास डिजीज डे कब होता है? ये होता है फोर्टीन अप्रैल को। तो बताइए राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार का नाम बदलकर किसके नाम पे कर दिया गया? तो आंसर होगा मेजर ध्यानचंद जी के नाम पे कर दिया गया। मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार हो गया अब। और इनके जन्मदिन को ही हम नेशनल स्पोर्ट्स डे मनाते हैं 29 अगस्त को। ये जो राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार है, दो तीन प्रश्न याद रखना। इसमें जो पुरस्कार की राशि है साढ़े सात लाख रुपए से बढ़ाकर पच्चीस लाख कर दी गई। पहला कब और किससे मिला था? 1991-92 में हमारे जो पहले ग्रैंड मास्टर है विश्वनाथ आनंद, उनको मिला था। लास्ट 2020 में पांच खिलाड़ियों को मिला है। पांच खिलाड़ी कौन-कौन है और किस खेल से संबंध रखते हैं? क्रिकेटर रोहित शर्मा, पहलवान विनेश फोगाट और हमारी महिला हॉकी टीम के जो कप्तान है रानी रामपाल, मरियप्पन थंगावेलु पैरा एथलीट है, हाई जंपर है ये तमिलनाडु से, और एक टेबल टेनिस प्लेयर भी है मणिका बत्रा। अच्छा बताइए भाई किस राज्य सरकार ने मक्कलाई थेड़ी मारुथुवम योजना को शुरू किया था? तमिलनाडु ने। ये एक तरह की डोर स्टेप हेल्थ केयर योजना है। और international solar alliance framework agreement पर हस्ताक्षर करने वाला पांचवा देश बना था अभी जर्मनी, पहला डेनमार्क था। वैसे इंटरनेशनल सोलर अलायंस का हेडक्वार्टर गुरुग्राम हरियाणा में मिलेगा। गुरुग्राम से आपको याद आता होगा अभी पहला, हमारे देश का पहला ग्रेन एटीएम अभी खोला गया यहाँ पे। वैसे इंटरनेशनल सोलर अलायंस के डायरेक्टर जनरल कौन बने? अजय माथुर।
15 अगस्त 2021 को विशेष अतिथि के रूप में किसे आमंत्रित किया गया? तो आंसर होगा ओलंपिक दल को। ईज ऑफ डूइंग बिजनेस पहल के तहत अपनी योजनाओं के लिए चार स्कॉच पुरस्कार किसने जीते? पश्चिम बंगाल ने। फिर बताइए रवि कुमार दहिया ने टोक्यो ओलंपिक 2020 में कौन सा पदक जीता? सिल्वर मेडल जीता, रेसलर है ये। और किस देश ने सनस्क्रीन पर प्रतिबंध लगाया था अभी? थाईलैंड ने। और इस तरह से प्रतिबंध लगाने वाला सनस्क्रीन पर पहला देश बना था पलाऊ। बताइए किस देश की मंग छेदू परियोजना को ब्रुनेल मेडल से सम्मानित किया गया था? तो आंसर होगा भूटान। तो सिविल इंजीनियरिंग में उत्कृष्टता के लिए मिला था ये पुरस्कार। दिया किसने था? ब्रिटेन के इंस्टीट्यूट ऑफ सिविल इंजीनियरिंग ने। हिरोशिमा डे कब मनाते हैं? 6 अगस्त को मनाते हैं। नागासाकी डे 9 अगस्त को मनाते हैं। और 6 अगस्त को हिरोशिमा पे जो एटम बॉम्ब डाला था यूएसए ने, उसका नाम क्या था? लिटिल बॉय, और वो था यूरेनियम 235। और 9 अगस्त को नागासाकी पे जो बम डाला था उसका नाम फैटमैन था, वो उसमें क्या भरा था? प्लूटोनियम भरा था। किस राज्य या यूनियन टेरिटरी में मालदीव शैली के वाटर विला स्थापित किए जाएंगे? लक्षद्वीप में। लक्षद्वीप की कैपिटल कवरत्ती है। ये आपके सबसे छोटा यूनियन टेरिटरी है लक्षद्वीप। यहाँ के एडमिनिस्ट्रेटर कौन है? प्रफुल्ल खोड़ा पटेल। फिर बताइए एक ओवर में छह छक्के लगाने वाले पहले श्रीलंकाई कौन बन गए? तो आंसर होगा थिसारा परेरा। और पूरी दुनिया में बात करेंगे तो इस तरह से ये नवे खिलाड़ी बने। बताइए किस Bank को Asia money best bank awards में India's best bank for SME small medium enterprises चुना है? एचडीएफसी Bank को, जिसका हेडक्वार्टर मुंबई में, एमडी सीईओ शशिधर जगदीशन है और टैगलाइन होती है वी अंडरस्टैंड योर वर्ल्ड. बताइए किस स्मार्टफोन कंपनी ने इलेक्ट्रिक वाहन इलेक्ट्रिक व्हीकल बनाने की योजना बनाई? तो आंसर होगा शियोमी, चाइना की कंपनी है। फिर बताइए मोबाइल फोटोग्राफी अवार्ड 2021 में किस देश की तस्वीर को ओवरऑल विनर चुना गया? तो म्यांमार की। तो इसमें म्यांमार के मछुआरों की फोटो है उसको, और लैंडस्केप कैटेगरी में सबसे बेस्ट न्यूजीलैंड की तस्वीर को चुना गया है। फिर बताइए किस भारतीय अभिनेता को फॉर्ब्स की तरफ से लीडरशिप अवार्ड 2021 दिया गया? तो आंसर होगा सोनू सूद को। इनकी बुक आई थी, उसका नाम है I am no मसीहा। अभी इनको स्पेशल ह्यूमैनिटेरियन एक्शन अवार्ड भी मिला था। फिर बताइए किसने इंटरनेशनल रेंजर अवार्ड जीता है? तो आंसर होगा महेंद्र गिरी ने। ये राजाजी टाइगर रिजर्व में रेंज ऑफिसर है। अभी स्कोप की नई अध्यक्ष कौन बनी है? सोमा मंडल, जो कि SAIL steel authority of India limited की पहली महिला अध्यक्ष है। स्कोप मतलब होता है standing conference of public enterprises. बताइए wild and wilful tale of 15 iconic Indian species नाम की बुक को किसने लिखा? नेहा सिन्हा ने। और अभी सिक्सटी सिक्स्थ फिल्म फेयर अवार्ड्स 2021 में सर्वश्रेष्ठ फिल्म किसे चुना गया? तो आंसर होगा थप्पड़ मूवी को।
और थप्पड़ मूवी की जो एक्ट्रेस हैं तापसी पन्नू को इसमें बेस्ट एक्ट्रेस चुना गया और बेस्ट एक्टर रहे इरफान खान अंग्रेजी मीडियम के लिए। बढ़ते आगे। तो चलिए अभी कल के Current Affairs को रिवाइज करेंगे। और हाँ, उससे पहले मैं आप लोगों को बता दूं, और हाँ उससे पहले मैं आप लोगों को बता दूं कि जनरल नॉलेज सामान्य ज्ञान के टॉप टेन इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस का ऑडियो अपलोड हो चुका है। आप में से काफ़ी स्टूडेंट्स ने बोला था कि जो जनरल नॉलेज का सामान्य ज्ञान वाला एक लास्ट ऑडियो अपलोड किया था उस तरह की सीरीज़ को स्टार्ट कीजिए, और मैंने कहीं को बताया भी कि टाइम नहीं मिल पा रहा था और सीरीज़ को इतना रेस्पॉन्स भी नहीं मिला था, तो फिर कंटिन्यू नहीं कर पाए। तो अभी थोड़ा सा टाइम निकाला और ये फिर से स्टार्ट करने की कोशिश की, तो जाना उसे ज़रूर सुनना। टॉप टेन इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को डिस्कस किया है, लास्ट में आपसे एक क्वेश्चन भी पूछा है, अगर वो आंसर आता है तो उसको कमेंट बॉक्स में टाइप करके बताना और बताना सीरीज़ कैसी लगी, और अच्छी लगती है तो उसे लाइक करके दोस्तों के साथ में शेयर ज़रूर करना, ताकि कोशिश ये रहे कम से कम एक आध एक आध दिन में इस तरह की सीरीज़ के पार्ट अपलोड होते रहे। ऑडियो रिवीजन का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से भी जा सकते हो, या आपकी crack EXAM एप्लीकेशन में जो ऑडियो वाला सेक्शन है वहाँ पे भी आपको लिंक मिल जाएगा। चलिए अब रिवाइज करते हैं कल के इंपॉर्टेंट प्रश्न। माउंट हैरियट का नाम बदलकर माउंट मणिपुर रख दिया गया, ये कहाँ पर स्थित है? अंडमान निकोबार में। भारत में रूसी फिल्म महोत्सव के एम्बेसडर कौन होंगे? इम्तियाज अली होंगे। राष्ट्रीय नवाचार दिवस, नेशनल इनोवेशन डे, ये हम मनाते हैं पंद्रह अक्टूबर को। एपीजे अब्दुल कलाम जी की जयंती होती है इस दिन। पंद्रह अक्टूबर को वर्ल्ड स्टूडेंट्स डे के रूप में भी मनाया जाता है। एक आपको याद होगा विश्व रचनात्मक और नवाचार दिवस भी होता है, world creativity and innovation day, इक्कीस अप्रैल को होता है। कर्नाटक Bank के अध्यक्ष कौन बने? प्रदीप कुमार पांजा। और कर्नाटक Bank का हेडक्वार्टर बेंगलुरु में है। इसकी टैगलाइन होती है your family bank across India. बताओ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कितने नए रक्षा सार्वजनिक उपक्रम राष्ट्र को समर्पित किए? तो आंसर होगा सात। आपको बताया ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बोर्ड को बंद कर दिया गया जिसके अंदर 41 फैक्ट्रीज आती थी, तो अब इन 41 फैक्ट्रीज को रेगुलेट करेगा, कंट्रोल करने के लिए ये सात डिफेंस पब्लिक सेक्टर यूनिट्स लाई गई हैं। डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम प्रेरणा स्थल का उद्घाटन कहाँ पे किया गया? विशाखापत्तनम, आंध्र प्रदेश में। मिसाइल मैन ऑफ इंडिया कहा जाता है इनको, और टेसी थॉमस को मिसाइल वुमेन ऑफ इंडिया कहा जाता है। अंतर्राष्ट्रीय गरीबी उन्मूलन दिवस ये कब मनाया जाता है? तो आंसर होगा सत्रह अक्टूबर को, यानी कि international day for the eradication of poverty. बताओ कहाँ पर विश्वकर्मा वाटिका स्थापित की गई? तो आंसर होगा उत्तर प्रदेश के रामपुर में। किस राज्य ने Police नायक के पद को समाप्त कर दिया? तो आंसर होगा महाराष्ट्र ने। बताओ insolvency and bankruptcy board of India के अध्यक्ष का अतिरिक्त प्रभार एडिशनल चार्जेस मिला नवरंग सैनी को। तो गाइज ये था आज का हमारा रिवीजन वाला सेशन। सेशन अच्छा लगा होगा तो लाइक करके इसे अपने दोस्तों के साथ में शेयर ज़रूर कर देना, और वो ऑडियो को सुनना मत भूलना, उसे लाइक करके शेयर ज़रूर करना ताकि उसे हम कंटिन्यू रख सकें। Thank you guys.